अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पे देखें, सबसे पहले मेरे पास दो फैब्रिक पैनल लिए हुए हैं। इन फैब्रिक की चौड़ाई जो है वो मैंने फोर इंचज़ ली है, लंबाई इसकी मैंने थोड़ी ज़्यादा ही ली है क्योंकि मैं इसके ऊपर जो है वो फिनटेक्स लगाऊंगी एक पैर की। तो यहाँ पे देखें व्यूअर्स, इस तरीके से अपने कपड़े को हम डबल करके रखेंगे और डबल करने के बाद यहाँ पे एक पैर की सिलाई लगा देंगे। पूरे फैब्रिक के ऊपर बिल्कुल इसी तरीके से हम थोड़े थोड़े फासले के ऊपर एक एक पैर की सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए व्यूअर्स, कुछ इस तरीके से हमारी जो है वो सारी प्लेट जो है वो डल के आ गई हैं। इसके बाद यहाँ पे मैंने इसको इस तरीके से डबल किया था। डबल करने के बाद इसको अच्छे से आयरन कर लिया था और तो बीच में जो है वो निशान आ गया है। अब बिल्कुल दरमियान में रख के जो है हम इसको बिल्कुल स्ट्रेट सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए व्यूअर्स, इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद बिल्कुल मिड में हमने जो है वो स्केल को रखना है और यहाँ से एक साइड पे एक इंच का जो है वो मार्जिन रख के और निशान लगा लेना है। दूसरी तरफ भी बिल्कुल इसी तरीके से हम एक इंच का मार्जिन रखेंगे और निशान लगा के और फिर इसको स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे और उसके ऊपर बिल्कुल सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से जो है वो हमने लाइन को ड्रॉ कर लिया है। लाइन को ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे देखें, अब हमने एक साइड पे जहाँ पे पहले दरमियान में सिलाई लगाई थी, अब ये वाली सिलाई जो है हमने इसके अपोजिट साइड पे करके लगानी है, ठीक है। अपोजिट साइड पे प्लेट्स का रुख करके और यहाँ पे इसको सिलाई लगा देंगे बिल्कुल उसी मार्किंग के ऊपर जो मार्किंग हमने स्केल से की थी। तो यहाँ पे देखें व्यूअर्स, कुछ इस तरीके से जो है वो हमारे इस फैब्रिक की लुक आ जाएगी। अब दूसरे वाला हिस्सा जो है इसके ऊपर भी बिल्कुल इसी तरीके से जो है वो अपोजिट साइड पे हमने जो है वो सिलाई लगा देनी है और दोनों तरफ लगानी है, ठीक है। अभी देखो दोनों तरफ हमने लगा दी है। लगाने के बाद जो ऊपर की हमारी साइड है बिल्कुल किनारे पे, यहाँ पे भी हम इसको सिलाई लगा के और लॉक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको हमने लॉक कर दिया है। तो यहाँ पे व्यूअर्स हमने हार्ड पेपर ले लेना है। हार्ड पेपर की चौड़ाई है वो यहाँ पे मेरे पास तकरीबन दो इंच है। तो यहाँ पे इसके ऊपर मैं इस तरीके से कटवर्क को ड्रॉ कर लूँगी। कटवर्क को ड्रॉ करने के बाद इसको इस तरीके से डबल करेंगे और डबल करने के बाद इसको कटिंग कर लेंगे। तो व्यूअर्स यहाँ पे तो कटिंग होने के बाद हमारे पास दो कटवर्क बन के जो है वो रेडी हो गए हैं। अब इसी कटवर्क को आगे की तरफ हम फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद एक और कटवर्क जो है वो हम कट कर लेंगे। तो इस तरीके से ये तीन कटवर्क की हमारी हार्ड पेपर की पट्टी बन के तैयार हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे व्यूअर्स मेरे पास बुकरम का एक पीस है। इसकी चौड़ाई जो है वो यहाँ पे तकरीबन मेरे पास दो इंच है। इसको इस तरीके से हम डबल करेंगे। डबल करने के बाद ऊपर की तरफ हम कट वर्क रखेंगे और रखने के बाद इसको ड्रॉ कर लेंगे। इस बुकरम की जो लंबाई है वो आपने अपने डिज़ाइन के हिसाब से लेनी है। अगर स्लीव बना रही हैं तो स्लीव की चौड़ाई के हिसाब से, और अगर आप ट्राउज़र बना रही हैं तो ट्राउज़र के पांचे के हिसाब से आपने इसकी लंबाई लेनी है। अभी हम इसको इस तरीके से कट कर लेंगे।
इसके बाद यहाँ पे मेरे पास बुकरम का एक और पीस है, इसको इस तरीके से हमने डबल कर लिया है। डबल करने के बाद यहाँ पे देखें इस पर हम तीन इंच पे मार्क करेंगे। तीन इंच पे मार्क करने के बाद स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे देखें इस तरफ हम हल्की सी गुलाई दे देंगे। गुलाई में मार्क करने के बाद बिल्कुल उसी शेप में हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखें व्यूअर्स, जो बुकरम मैंने कट की थी इसको मैंने इस तरीके से फिंटेक्स वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है। ये नीचे की तरफ जो आपको कपड़ा नज़र आ रहा है ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है, इसके ऊपर रख के हम इसको सिलाई लगाएंगे। और यहाँ पे जो है वो मैंने कुछ और पीसेस लिए हैं। इन पीसेस की जो लंबाई और चौड़ाई है वो यहाँ पे तकरीबन मेरे पास दो इंच और दो सूत है। तो इस तरीके से हम इसको ट्रायंगल बनाएंगे। ट्रायंगल बनाने के बाद दोनों तरफ से हम अपने इस फैब्रिक को फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से डिज़ाइन बन के हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पे देखें इसको इसे फोल्ड करेंगे, ट्रायंगल बना लेंगे, ठीक है। ट्रायंगल बनाने के बाद इस तरफ हम इसको फोल्ड करेंगे, दूसरे फैब्रिक को दूसरी तरफ फोल्ड करेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारे पास बन के ये रेडी हो जाएगा। उसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। इनको सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे देखें जो हमने कट किया था अपना कटवर्क वाला हिस्सा, इसके नीचे इस तरीके से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक रखना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक रखने के बाद यहाँ पे हम बिल्कुल बुकरम के किनारे पे रख के और सिलाई लगाते जाएंगे। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे देखें एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे और यहाँ पे हमारा जो कॉर्नर वाला हिस्सा है यहाँ पे हम अच्छे से डीप कट लगाएंगे ताकि अच्छे से सीधा हो जाए। तो यहाँ पे देखें इसको मैंने कटिंग कर लिया था। कटिंग करने के बाद जो है अपने कटवर्क को इस तरीके से हम सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद इसको अच्छे से आयरन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कटवर्क को आयरन कर लिया था। अब यहाँ पे जो बुकरम वाला हिस्सा है वो मैं रहने दूँगी और बुकरम से नीचे वाला जो हिस्सा है फैब्रिक का इसको हम इस तरीके से कट कर लेंगे। कट करने के बाद जो हम इसको अच्छे से सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारा ऊपर और नीचे दोनों वाला फैब्रिक जो है इसको सिलाई लग जाए और ये हिले नहीं। इसके बाद यहाँ पे जो हमने डिज़ाइनिंग बनाई थी इसको इस तरीके से रखेंगे कटवर्क के ऊपर, यहाँ पे इसको सिलाई लगाएंगे और ऊपर की तरफ जो हमारे कॉर्नर्स वाले हिस्से हैं यहाँ पे भी हम रख के इसको सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखें ये बुकरम वाला हिस्सा है, इसके नीचे जो है वो मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा है। एक्स्ट्रा फैब्रिक रखने के बाद जिस शेप में हमारी बुकरम कटी हुई है बिल्कुल उसी शेप में जो है हम इसको सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है वो बीच वाला इसको हम कट करके निकाल देंगे। ऊपर की तरफ से भी अगर आपको लगे कि फैब्रिक जो है वो एक्स्ट्रा है तो आप इसको कटिंग करके उसको साफ़ कर लें। तो यहाँ पे देखें इस तरीके से हमने इसको कटिंग कर लिया है। कटिंग करने के बाद हम इसको पलट के सीधा कर लेंगे।
पलट के सीधा करने के बाद बिल्कुल अच्छे से जो नीचे वाला फैब्रिक है इसको नीचे की तरफ फोल्ड करते जाएंगे सही से, ताकि ऊपर की तरफ जो है नज़र ना आए, और बिल्कुल किनारे की तरफ रख के हम इसको सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखें व्यूअर्स, दोनों पैटर्न जो है वो हमारे बन के बिल्कुल रेडी हैं। अब हमने स्लीव वाला हिस्सा लेंगे। अगर आप ट्राउज़र के ऊपर ये डिज़ाइन बना रही हैं तो ट्राउज़र का हिस्सा लेंगे और यहाँ पे देखें बिल्कुल ऊपर की तरफ रख के इस तरीके से हम इसको सिलाई लगा लेंगे एक पैर की। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे हम अपना जो पिंटेक्स वाला हिस्सा है इसको इस तरीके से रखेंगे बिल्कुल दरमियान से, और रखने के बाद यहाँ पे इसको सिलाई लगा लेंगे। और जो हमारा दूसरा वाला हिस्सा है इसको भी फिर इस तरीके से दरमियान में करके रखेंगे और दूसरी तरफ से इसको भी सिलाई करके कंप्लीट करेंगे। सिलाई करने के बाद हम इसको इस तरीके से सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद बिल्कुल किनारे पर रख के सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे देखें ऊपर वाला जो हमारा कटवर्क का हिस्सा है इसको भी हमने इस तरीके से रखना है। रखने के बाद बिल्कुल किनारे पे रख के इसको सिलाई लगा लेंगे अच्छे से। नीचे वाली जो आपको नज़र आ रही है डिज़ाइन जो मैंने कॉर्नर्स पे रख के लगाई है, इनको मैंने पहले कच्चा कर लिया था सुई धागे की मदद से। तो यहाँ पे मैंने इसको कच्चा किया हुआ था, इस वजह से जो है मैं सिलाई लगाने में मुझे काफ़ी आसानी हो रही है। अगर आप चाहें तो आप हाथ के हाथ भी लगा सकती हैं, तो वो भी बहुत आसानी से लग जाते हैं। तो यहाँ पे हम इसको किनारे पर रख के बिल्कुल सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद मैं फाइनल लुक आपको इसकी दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखें हमारा डिज़ाइन जो है तकरीबन बनके कंप्लीट है। अब दरमियान वाला जो हिस्सा है इसको इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और रखने के बाद जो है वो यहाँ पे भी हम सिलाई करके पक्का कर लेंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर बारीक वाले मोती भी जो है वो अटैच कर सकते हैं, जैसे कि ऊपर मैंने डिज़ाइन में भी अटैच किए हुए हैं। तो ये देखिए व्यूअर्स, डिज़ाइन हमारा बन के बिल्कुल कंप्लीट है। I hope मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल का विजिट करके देख लें। चैनल पसंद आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।